हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Kaarun kaa Khajana series के बारे में। ये छः पार्ट की सीरीज़ है। फर्स्ट पार्ट का नाम है अशवराज, सेकंड पार्ट का नाम है Kaarun kaa Khajana, थर्ड पार्ट का नाम है अशवमणि, फोर्थ पार्ट का नाम है तिलिस्म का खिलाड़ी, फिफ्थ पार्ट का नाम है फिर आया अशवराज और लास्ट पार्ट का नाम है प्रलयंकारी अशवराज। और जैसे कि आपको पता है कि ये मेरे पास डाइजेस्ट के फॉर्म में है और डाइजेस्ट बड़ी अच्छी क्वालिटी, डाइजेस्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी है और इसकी जो स्टोरी है वो सारा Kaarun kaa Khajana के आसपास ही रिवॉल्व करती है। और ऑफ कोर्स इसमें अशवराज का एक बेहतरीन ओरिजिन बताया गया है। अब मैं सच्ची में एक बात, बात बोलता हूँ कि जब मैंने ये सीरीज़ पढ़ी थी तो मुझे मतलब अशवराज के बारे में इतना कुछ मतलब बिल्कुल भी पता नहीं था। मैं उसको मैंने काफ़ी सारी मल्टी स्टार कॉमिक या टू इन वन कॉमिक में देखा हुआ है। मतलब इसमें ओरिजिनल इस तरीके से बताई गई है। जब मैंने इसको पढ़ा तो मैं काफ़ी हैरान हुआ कि इसके ओरिजिन में ये सब चीज़ें भी हुई थी। और मुझे मतलब स्टोरी पढ़ के बहुत ज़्यादा मज़ा आया। और अगर मैं आर्ट वर्क के बारे में बात करूँ तो आर्ट वर्क काफ़ी अच्छा है। वैसे मैं बता चलो बता ही देता हूँ कि क्या है कि जैसे मैंने पहले मुझे पता नहीं था कि भी अशवराज पहले भी मतलब मौत को प्राप्त हो चुका है, उसने फिर पुनर्जन्म लिया है ठीक उसी रंग रूप में। मतलब ये सब चीज़ें ऐसा कुछ पता था नहीं। तब जब जब मैंने ये बात पढ़, ये पढ़ी कॉमिक तो हैरान भी हुआ और मतलब काफ़ी क्या कहूँ कि ऐसा रिएक्शन था कि कि वाह, मतलब ये तो एक नई चीज़ पता चली। पूरी स्टोरी एडवेंचरस है, एक ही समय में प्रेजेंट की कहानी चलती है, दूसरी तरफ पास्ट की कहानी चलती है। और जो कारू का ख़जाना है वो बहुत मतलब उसमें सिर्फ एक चीज़ होती है, अशवमणि। और जो इस सीरीज़ का मेन विलन है उसको पूरे कारू का ख़जाने में सिर्फ अशवमणि ही चाहिए और कारू का ख़जाना को सिर्फ और सिर्फ अशवराज ही ला सकता है। तो वो किसी तरह मतलब कुछ ऐसा होता है कि जिसकी वजह से वो अशवराज को मजबूर करता है कि वो उसके लिए कारू का ख़जाना लेके आए। और अशवराज को रोकने के लिए काफ़ी सारे मतलब जो अशवराज के ही दोस्त होते हैं, लेकिन वो नहीं चाहते कि अशवराज कारू का ख़जाना खोले, क्योंकि अगर अशवराज कारू का ख़जाना ले आया या फिर अशवमणि ले आया तो वो उनकी मौत का सामान भी हो सकता है। तो पूरी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार है, जैसे कि मैं दो तीन बार पहले ही बोल चुका हूँ। और जो एक करेक्टर है ऋषि, ये बिल्कुल लास्ट में जाके पता चलता है कि ये आखिर है कौन। मतलब बहुत लास्ट में जब इसका इसका खुलासा हुआ तो बहुत शॉकिंग मोमेंट था। बस यही देखना है कि आ, क्योंकि यही ऋषि में जो होते हैं वो Ashwaraj को रोकते हैं, मतलब अपने अलग अलग शक्तियों के बल पे, ताकि वो उस खजाने तक ना पहुँचे। और Ashwaraj कैसे कैसे उन सबसे डील करता है, ये सब देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है। अगेन आर्ट वर्क काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और इसमें जो राजकुमारी कुदुम छुम्बी है और अश्वकीर्ति है, मतलब इसका भी इनका इनका बारे में बहुत अच्छी चीज़ पता चलती है बाद में। मतलब ऐसे मतलब Kaarun kaa Khajana के ऊपर सिर्फ Kaarun kaa Khajana ही है, लेकिन मतलब लेकिन जो मेन चीज़ है वो है अशवमणि। लेकिन वो बात है कि अशवमणि का जिक्र बहुत बाद में होता है। बस मैं लास्ट में इतना ही कहूँगा, अगर आप Ashwaraj के फ़ैन हो तब तो आपको डेफिनेटली इस सीरीज़ को ख़रीदना चाहिए, चाहे पेपर बैक के फॉर्मेट में, चाहे डाइजेस्ट के फॉर्म में, चाहे इस डाइजेस्ट के रूप में, कलेक्टेड एडिशन के रूप में। सीरीज़ पढ़ने लायक है और आर्ट वर्क जैसा कि आप देख पा रहे हो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप Ashwaraj के फ़ैन नहीं भी हो और अगर आप एक अच्छी सीरीज़ को एंजॉय करना चाहते हो, अच्छे आर्ट वर्क को एंजॉय करना चाहते हो, तब भी आप इन इस सीरीज़ को आराम से ख़रीद सकते हो। मैं मेरे लिए तो फुल पैसा वसूल रही है सीरीज़। और हाँ, अगर अगर आप डेस्ट ख़रीदते हो तो इसमें एक आ, थोड़ा सा झोल हुआ है कि जैसे तिलिस्म खिलाड़ी के फिर Ashwaraj शुरू होती है, लेकिन यहाँ पर पहले प्रलयंकारी Ashwaraj को डाला गया है और इसके बाद में फिर Ashwaraj, फिर आया Ashwaraj, जबकि सही क्रम यही है कि तिलिस्म खिलाड़ी के बाद फिर आए Ashwaraj आती है, फिर आती है प्रलयंकारी Ashwaraj। मैं इससे बता रहा हूँ कि अगर आप डेस्ट खरीद रहे हो तो आप ये सब सोच के मत चिंत चिंत मतलब क्या मतलब ऐसा मत सोचना कि हाँ कि कोई कॉमिक मिसिंग है। मिसिंग नहीं है, बस लास्ट के दो कॉमिक आगे पीछे हुए पड़े हैं। हालांकि जहाँ तक मुझे पता है कि आर सी एम जी ने इसके आगे कॉमिक्स को सिंगल्स में अभी तक नहीं छापा है। ये तो पक्का पता है कि अगर सिंगल्स में आई तो आगे चल के पक्का डाइजेस्ट भी आएगी, और मैं इसके आगे के डाइजेस्ट का भी वेट कर रहा हूँ।
बहुत ही मज़ेदार कहानी थी ये, और ये कैरेक्टर भी काफ़ी रहस्यमयी है। इसके बारे में एंड बिल्कुल सारे सस्पेंस तकरीबन एंड में ही खुलते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। मिलता हूँ उस नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you for watching this video.